This show just has a cool name and nothing else. One thing which I would like to ask कि नया क्या था इस शो में? अपार्ट फ्रॉम this undekhi की स्टोरी फॉलो कर रही है दो tribal लड़कियों को जो Sunderbans में मर्डर करके भाग जाती हैं Manali, और वहां वो अटेंड करती हैं तेजी और दमन की शादी, जिसमें उनमें से एक लड़की का हो जाता है मर्डर। अब इस सस्पेंस ड्रामा को DSP घोष बाबू कैसे करते हैं सॉल्व, वो आपको 10 एपिसोड sony liv पर देख के पता चलेगा। टू बी रियली ऑनेस्ट, इस शो में वही सारी चीजें हैं जो हम पहले काफी बार देख चुके हैं, like betrayal, conspiracy, revenge, confession, vigilantes and politics. अब मेन क्वेश्चन ये है कि was I invested? I will just say not that much. Show literally में टाइम पास करने के लिए बेस्ट है, क्योंकि इसमें आपको ब्रूटल मर्डर एंड टॉर्चर देखने को मिलता है। सीरीज में एक बंदा है Rinku, जो ना किसी से भी नहीं डरता और जो उसका रुतबा है वो बिल्कुल भौकाल वाला है। आई I mean mean, सिर्फ उसके area में, जो कि काफी ज्यादा इंट्रीगिंग था। लेकिन अगर हम उसके इवोल्यूशन की बात करें तो वो काफी ज्यादा बेकार था। Basically he is the only guy जिसको लेकर ना आप शुरुआत से लेकर एंड तक आप शो देखेंगे, क्योंकि इसी बंदे के कारण जो मेजर ट्विस्ट एंड टर्न्स हैं वो आ रहे हैं। और यहाँ तक कि उस बंदे ने जो परफॉर्मेंस भी दी है वो भी वर्दी है। शो में कुछ और भी परफॉर्मेंसेज हैं जिन्होंने काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस दिया है, लेकिन उनका जो टाइम टू टाइम स्क्रीन पर आना है वो पॉसिबल नहीं हो पा रहा था, और जो उनका कैरेक्टर था वो बैकग्राउंड में चले जा रहा था, जिसकी वजह से मैं उनके कैरेक्टर में ज़्यादा इन्वेस्टेड नहीं हो पाया। हर एक एपिसोड में आपका एक फेवरेट कैरेक्टर बनेगा, और लेकिन एपिसोड के एंड तक वो जो फेवरेट कैरेक्टर है वो बैकग्राउंड में चले जाएगा, जिसकी वजह से आप बिल्कुल भी इन्वेस्टेड नहीं हो पाएंगे। And I really don't know कि उन्होंने ऐसा किया क्यों है। टाइम टू टाइम अगर कैरेक्टर को डेवलप करते तो वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहता, जो कि इस शो का ना मेजर लैक पॉइंट है मेरे अकॉर्डिंग। एक्चुअली प्रॉब्लम ये है कि इस शो में ना काफ़ी ज़्यादा एलिमेंट्स डाल दिए गए हैं फोकस करने के लिए, जिसकी वजह से जो हमारा माइंड है वो हर वक्त डाइवर्टेड रहता है और जो फोकस करना है वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। ये शो बिल्कुल सीआईडी और क्राइम पेट्रोल की तरह है, जिसमें घुमा फिरा के वही होता है जो आपको पहले से ही पता है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि DSP घोष बाबू ने काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस दिया है, जैसे कि वो बहुत पहले से भी देते हुए आ रहे हैं। एंड अपार्ट फ्रॉम this जो उनका कैरेक्टर है वो भी काफ़ी ज़्यादा लाजवाब है। मोस्ट ऑफ द टाइम वो आपको सरकैज़म और जो सटायर है वो पास करते हुए नजर आएंगे, लेकिन जो शो का पूरा एटमॉस्फेयर है वो गाली वाला है, तो उनका जो सटायर है वो उतना ज़्यादा वर्कआउट नहीं कर पाता, लेकिन कुछ टाइम पर उनके जो डायलॉग्स हैं वो वर्कआउट करते हैं। प्रोडक्शन क्वालिटी की बात करूँ तो वो काफ़ी ज़्यादा मुझे पुअर लगा, क्योंकि जो इसकी ऑडियो डबिंग की गई है और जो बैकग्राउंड स्कोर है वो काफ़ी ज़्यादा बेकार लगा मुझे। It's just like पैसा बर्बाद। और जो प्रोस्थेटिक्स पे भी इन्होंने खर्चा करा है वो भी लो क्वालिटी का ही लगता है। अगर अभी फ़िलहाल आपके पास कुछ और देखने के लिए नहीं है और आप काफ़ी ज़्यादा बोर हो रहे हैं और या आपको मिनी सीरीज टाइप कुछ देखना है तो आप ये शो टाइम पास में देख सकते हैं। And by noticing all that I am going to say time pass है बाबा।
Do let me know कि आपके क्या थॉट्स हैं वही सेम चीज़ को वापस से देख के and as always as.
Thank you so much for watching this video till the end and don't forget to subscribe my channel.